दोस्तों बहुत बार एक क्वेशन कुछा रहता है कि किस तरह का अंडेवेर से हमें पहनना चाहिए ब्रीज पहनें बॉक्स पहनें या ट्रंक्स पहनें पर इसका जवाब जो इतना असान नहीं है दोस्तों यह बहुत सा है फैक्टर्स पर डिपेंड करता है सिर्फ शेप टॉक्त दोस्तों पर सिर्फ में रखते दोब्लम्स ऑनक्रवन जानेंगे किछा है अंडेवेर का फैब्रिक क्या है घराप में डाल यह डाल रहे हैंरे हैं दोनों टाइम डाल खरें नहीं दाल रहे हैं इन चीजों पर और आपको एक्जिस्टिंग बस बांकर बलिए होता है किस तरह कि आपका डे का रूटीन होता है और क्या कोई existing प्रॉब्लम्स आपके हैं जैसे की इंफेक्शन हैं क्या या कोई सीमन पारमीटर में प्रॉब्लम्स है क्या इन सब को दियान में रखते हुए एक जवाब इसका हम आपको दे सकते हैं दोस्तों जैसे कि हम जान ऑंडर्वेर्श भी कहते हैं और तीसर टाइप होती है इनके बीचके चीजह को हम ट्रंक्स भी कह जैते हैं या कभी-कभी Boxer-Breef का नाम भी दिदेते हैं तो दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं कि जो Boxer हैं वो काफी airy होते हैं और जो हमारे testicles के आसपास तो temperature होता है वो हम ज जाता जो चनता है वो अचलत करती है। आड़क्टर्स करते हैं। तो दूसमों जानते हैं हमारे जो हैं वो बॉडी से बाहर रहते हैं और इसका एक परपस है कि एक स्पर्म प्रडक्शन जो है वो बॉडी के तापमान से 2 डिगरी कम पर होता है। तैंपरेचर को यह करने होती हैं तो यह लटक जाते हैं तो टेम्परिचरी कम रहし सकता है ताफन से हमारे बॉडे के गवरेश्र से और सरदी इतो इत्पान कारए सरा और इसलिए हम काफी बार बात करते हैं कि लूज क्लोधिंग को रखने की या टाइट अंडर्वेर ना पहनने की पर दोस्तों हम कुछ रिसर्च की बात करते हैं जो की बहुत अलग अलग टाइम पर हुई है अलग जर्नल में पब्लिश्ट है और जानते की यह क्या कहते हैं तो दोस्तों बहुत बार हमें डावट ही रहता है कि सब कुछ अंडर्वेर के शेप पर डिपेंड करता है, कंस्ट्रक्शन पर डिपेंड करता है, बट 1994 में यह जो जर्णल थी, अर्गनॉमिक्स, इन्होंने स्टडी किया, आट लोगों में अलग-अलगता के अंडर्वेर प कितने लेयर में बनाए गया, उस सब चीजों से इस पर फरक पड़ रहा था, तो एक सबसे पहली मिस्कंसेप्शन तो यही दूर कर देते हैं, कि सरफ शेप इस एक चीज नहीं है, जिससे इस पर फरक पड़ता है, हमारे सपर मैटोजनेसिस पर या बाल्स के रहन सेहन पर, अगर फैबरिक जो है, वो काफी ब्रीदेबल है, एरी है, और लाइट है, तो इवन जिस तरहां का फैबरिक है, वो कॉटन का है, या सिंथेटिक है, उससे भी इन लोगों ने देखा कि कोई बहुत फरक नहीं पड़ रहा था, अब हम एक दूसरी स्टडी की बात करते हैं, जो कि 1998 में आई, यानि 1994 के जो यह स्टडी थे, इसके बाद चार साल बाद आई, जसमें एक बहुत ही रेप्यूटिट जनल हमाई उरोलोजिस जिसको पढ़ते हैं, उसमें यह पूछा गया, कि क्या एक्चुली बॉक्सर्स जो हैं, वो बेटर होते हैं, और इस स्टडी में बीच में, स्पर्म कॉलिटी में कोई डिफरेंस नहीं है, तो यहां तक तो सब चीजें बड़ी एजी समझ में आ रही हैं, कि आप कैसा भी डालें, अगर वो ब्रीदेबल है, और उसका फैबरेक बहुत जादा उक्लूसिव नहीं है, टेंपरेटर को मेंटेन करने में टाइट अंडरवे डालते हैं, तो टेंपरेटर जादा हो जाता है, और उसके वाइस पर मैंटो जैसे पर फरक पड़ता है, और इस स्टडी के आने के बाद, जो हमारा कॉमन तथे हैं, फिर उस पर वापस डाउट क्रेट होने लगा, और इसके बाद एक स्टडी आई दो ह ब्रीव डाले हैं, यह भी जरूरी है कि आप दिन में उसको डाल रहे हैं, रात में भी डाल रहे हैं, दिन में किस तरह डाल रहे हैं, रात में किस तरह डाल रहे हैं, और नहीं डाल रहे हैं तो क्या उससे भी फरक पड़ रहा है, तो यह सब पैरमेटर को भी उन्होंने पर अभी जो लेटेस्टिक स्टड़ी 2018 में आई उसके बारे में भी एक बार गौर फर्माते हैं स्टड़ी में 6500 से ज्यादा लोगों को उन्होंने इंक्लूट किया जिसमें से 53 परसंट लोग वो बॉक्सर डालते थे और उन्होंने देखा कि जिन लोगों ने बॉक्सर शॉट्स डाले थे उनमें 25 परसंट कांसंट्रिशन ज्यादा थी स्पांस की और मोटिलिटी और मॉर्फालोजी में भी फरक था और उन्हें देखा कि FSH लेवल्स भी जो हैं वो भी कहीना कहीं वेरी कर रहे थे बॉक्सर्स के अंदर FSH लेवल्स कम थे स्पांस ज्यादा अच्छा था ब्रीव्स के अंदर FSH लेवल 14 परसंट ज्यादा थे और इसलिए स्पांस प्रोड़क्शन पर कुछ एफेक्ट आ रहा था तो दोस्तों अगर हम देखें तो यह बात पूरी तरह से गलत तो नहीं है कि अगर हम बहुत टाइट अंडर्वेस डालते हैं तो कुछ इसका एफेक्ट स्पांस पर प्रोड़क्शन पर आ सकता है पर जैसे कि हमने जादा स्टडीज पुरा ही देखी यह बहुत जादा सिग्निफिकेंट फरक नहीं है ऐसा नहीं है कि अगर हम अपना अंडर्वेर ह कम हैं और फिर उसका एक सर्टीक अगर पॉसिबल है तो उसको करना होगा पर ऐसे बहुत साथ दोस्त हमारे ऐसे में हैं जिनको स्कूर्टल प्रॉब्रम्स रहती है यानि कि जिनको कोई ना कोई गोलियों में दर्द रहता है या इन्फेक्शन रहता है या जिनके गोलिया लटकने की वैसे उनको परिशानी हो लिए और ऐसे में फिर नाच्रल चॉइस जो हो जाती है वो यही होती है कि हमें एक लंगोट डालके रखें या ब्रीफ डालके रखें जिसमें टेस्स जो है वो बाड़ी के पास ही रहेंगे तो इसमें कोई नुकसान नहीं कि आप कमफ साही चीज़ें हमें देखनी है अगर हम अपना अंडर्वेर चूज करें तो एक तो इसका फैब्रिक कितना प्रीदेवल है कितना कमफर्टेवल वह आपके लिए है और आप किस तरह के काम में इंवॉल्ड रहते हैं इन सब को मिलाके और क्या आपको कोई प्रॉब्लम है स् इन सब के कॉंबिनेशन के बाद ही आप अपना बेस्ट अंडर्वेर मेडिकली चूज कर सकते हैं